नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। आई होप आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। आज हम SSC CGL 2024 के Tier-1 का ट्वेल्थ शिफ्ट करने वाले हैं, यानी कि ट्वेल्थ सितंबर 3rd शिफ्ट, 36 शिफ्ट में पेपर हुआ था, 1/3 पे पहुंच गए, यानी कि we have done thirty three one by three percent, right. क्या कहा गया, त्रिभुज ए बी डी और एफ ई सी में बी ए डी जो कोण है वो 60 डिग्री का है। हमने कहा बी ए डी कोण जो है वो 60 डिग्री का है, राइट। और कहा गया लंबाई of B D is equal to लंबाई ऑफ ई सी, बी डी की लंबाई ई सी की लंबाई के बराबर है। इट मींस कि बी डी और ई सी को अगर हम ए ए एज्यूम करें तो ये ए ए हो गया। ए बी डी और एफ ई सी कोण यानी कि ये वाला कोण और एफ ई सी कोण ये दोनों आपस में बराबर है। तो कहा गया बी ए डी और एफ सी की एरिया का रेशियो निकालना, बी ए डी और एफ सी की एरिया का रेशियो निकालना। देखो कैसे निकालेंगे, अगर सॉरी कोण बी ए डी और कोण एफ सी की एरिया का रेशियो निकालना। देखो सिंपल सी बात है, बी डी बराबर ई सी दिया गया। अगर मैं बात करूं ये वाला ए है, ठीक है, तो इतना भी ए है, राइट। अब देखो, आपसे कहा कोण बी ए डी, कोण बी ए डी तो ये कितना हो जाएगा, अगर मैं कोण बी ए डी की बात करूं तो ये 60 डिग्री है, और एफ सी ई कितना हो जाएगा, आपको पता है कि अगर ये कोण इस कोण के बराबर है, ये आधार बराबर है, ठीक है, ये इसके बराबर है, और आपको दिया गया ए बी की लंबाई एफ ई के बराबर है, यानी ये इसके बराबर है, तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल हो जाएंगे। कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे मतलब क्या, कॉन्ग्रुएंट क्यों हो जाएंगे, आपने कहा ये साइड इस साइड के बराबर है, ये आधार दोनों का आपस में बराबर है। ट्रायंगल ए बी डी और ट्रायंगल एफ सी ई को देखो तो दो भुजाएं बराबर और इनके बीच का कोण बराबर, तो ये कैसे हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट यानी सर्वांगसम ट्रायंगल। अगर सर्वांगसम होगा तो ये कोण 60, तो ये भी कोण 60, अब ये 60 हो गया, 90 है, तो ये वाला कितना हो गया 30 डिग्री। तो आपको किसकी किसकी रेशियो निकालना था, बी ए डी बटे एफ सी, यानी कि 60 बटे 30, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, दो रेशियो एक हो जाएगा, राइट। सिंपल सा प्रश्न था। क्योंकि टेबल जो है production of 3 type of cars in 4 different year दिखाया गया। तो average number of A type cars produced by company during 2012 to 2014, यानी 2012 से लेकर 2014 तक ए टाइप का जो एवरेज है, ठीक है, वो कितना कम है combined average of B and C from 2013 to 2015, यानी इस एवरेज से कितना कम है। पहले इसका एवरेज निकालते तो जोड़ेंगे तो 1750 और ये 50 जोड़ के 1800 हो गया, 18 18 3600, 3600 और 2900 कितना हो जाएगा 6500, राइट। 6500 बटे तीन इसका एवरेज हो गया। अगर हम इनका एवरेज निकालने जाए तो सबको जोड़ के बटे में 6 कर देंगे, तो आप जोड़िए 0 0 0 0 हो गया, 9 4 13 5 18 2 20 7 27 5 32 के 2 हासिल आई 3 हो गया, 3 2 5 2 7 1 8 और 9 17 के साथ हासिल आई 1 हो गया, 1 2 3 2 5 3 8 3 11 3 14 3 17, ये 17 हो गया, और बटे में कितना हो गया 6 हो गया। 2 से काट देते हैं 3 हो गया, 2 से 1 काटा दो अट्ठे सोलह हो गया, दो अट्ठे सोलह फिर से हो गया, दो छक्के अट्ठासी सौ साठ बटे तीन, ये है बी और सी का कंबाइंड एवरेज और एक एवरेज पैंसठ सौ बटे तीन। तो ये कहा गया था पैंसठ सौ बटे तीन अट्ठासी सौ साठ बटे तीन से कितना परसेंट कम, अट्ठासी सौ साठ से पैंसठ सौ कितना कम है, आपने कहा कितना कम है, देखो तेईस सौ साठ कम है। तो परसेंटेज में अगर हम निकालने जाएंगे तो तेईस सौ साठ अट्ठासी सौ साठ का कितना परसेंट है ये निकालना है अगर आपको, तो आप कहेंगे ये जीरो से ये जीरो कट गया, गुणे में सौ लगा देंगे, चार से कट रहा है नहीं, दो से काटेंगे तो ये एक सौ अट्ठारह हो जाएगा, दो से कटेगा तो चार सौ तैंतालीस हो जाएगा, राइट। अगर मैं तीन से काटने जाऊं तो तीन से कटेगा, आपने कहा तीन से अगर मैं काटने जाऊं या चार से काटता हूं या किससे काटूं, तीन चार सात चार ग्यारह, तीन से ही काट देता हूँ, तीन तीन नौ, तीन नौ सत्ताईस लगभग हो गया, तीन से काटेंगे तीन इकन्नम तीन, तीन चौको बारह और तीन अठे चौबीस हो गया, राइट। तीन से फिर से चार से काट देते हैं, चार से चालीस हो गया मान लो लगभग, और चार से कटेगा तो ये सैंतीस हो जाएगा। इसको सैंतीस को अगर हम चालीस के करीब माने तो ये चालीस ये ढाई हो जाएगा और ढाई गुणे दस पच्चीस, पच्चीस से ज्यादा आएगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है सैंतीस को हमने चालीस माना, यानी पच्चीस से ज्यादा आपका आंसर छब्बीस पॉइंट छह के करीब हो जाएगा, अप्रोक्सीमेशन से कर रहा है। सरकमफ्रेंस एक बेस ऑफ कॉनिकल टेंट का बत्तीस मीटर। देखो सरकमफ्रेंस क्या होता है, circumference of base two pi R, two pi R बराबर बत्तीस पाई, ठीक है। यहाँ से रेडियस कितना हो गया सोलह। अब कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना, कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होती है पाई आर एल, और एल क्या होता है अंडर रूट में R square plus H square. आपको पता है हाइट आठ है और रेडियस सोलह है, तो ये कितना हो जाएगा अंडर रूट में आठ का स्क्वायर प्लस सोलह का स्क्वायर, इसका मतलब आठ रूट पांच हो जाएगा, राइट। आठ कॉमन ले लेंगे, आठ का स्क्वायर तो एक प्लस पांच चार बचेगा जो कि बाहर आ जाएगा, यानी आठ रूट पांच। यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, यानी पाई इंटू आर इंटू आठ रूट पांच, यानी सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस रूट पांच इसका कर्व सरफेस एरिया हो जाएगा। ये गिवन चार्ट पढ़ो और उत्तर दो। कहा गया फॉलोइंग चार्ट जो है production of text book in different years और from the print house ABC, तीन प्रिंट हाउस है एबीसी, उनसे डिफरेंट ईयर्स में प्रोडक्शन दिखाता है। तो कहा गया ratio of text books produced by print house B in year 2018, B का 2018 वाला यानी ये 12, इसका रेशियो सी का 2020 में, 2020 का सी में, मतलब सी का 2020 में 15, इसका रेशियो पूछा गया था, तीन चौको बारह, तीन पच्चीस पंद्रह, राइट। अच्छा हमने दो हज़ार अट्ठारह में भी, सॉरी 2020 में सी, 2020 में सी, 20 में सी ये 9 है, ये 22 वाला हमने लिख दिया तो ये बारह बटे नौ हो जाएगा, यानी चार बटे तीन हो जाएगा, ध्यान रखना। ये 2022 वाला हमने ले लिया है, यहाँ पे लेना कितना है 2020 वाला, ठीक है। मीन प्रोपोर्शन क्या होता है अंडर रूट में ए बी, ये निकाल लेना। कहा गया following pie chart shows the percentage distribution, 1600 employees हैं जिनका अलग अलग डिपार्टमेंट में कितना है डिस्ट्रीब्यूशन वो दिखाएगा, 15%, 25%, 22%, 30% और 8% अलग अलग डिपार्टमेंट, और डिपार्टमेंट में मेल और फीमेल का रेशियो क्या है ये दिखाएगा। तो कहा कि what is percentage of number of employees in production department to number of female employees of all the departments taken together. कहा गया number of employees in production department जो है, ठीक है, percentage of number of What is percentage of number of employees in production department to the number of female employees of all the departments taken together, यानी कि ऑल डिपार्टमेंट की फीमेल का कितना परसेंट है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के कुल एम्प्लॉइज की संख्या। तो सबसे पहले हम देखते हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में कुल एम्प्लॉइज की संख्या कितनी है, थर्टी परसेंट। इसका निकालना है ऑल डिपार्टमेंट में फीमेल की संख्या। अब पहले एचआर में बताओ कितना है, एचआर में आठ परसेंट है टोटल एम्प्लॉय, आईटी में पंद्रह परसेंट है, अकाउंट्स में पच्चीस परसेंट है, मार्केटिंग में बाईस परसेंट है और प्रोडक्शन में तीस परसेंट है। इसमें फीमेल निकालते जाओ। आपने कहा आठ रेशियो बराबर आठ, तो फीमेल कितनी है पांच रेशियो, यानी कि पांच परसेंट इधर हो गई। पांच रेशियो बराबर पंद्रह तो तीन रेशियो बराबर हो जाएगा नौ, यानी नौ परसेंट इधर हो गया। सात तीन दस, दस रेशियो बराबर पच्चीस तो सात रेशियो बराबर साढ़े सत्रह, ग्यारह रेशियो बराबर बाईस तो चार रेशियो बराबर आठ, आठ रेशियो बराबर तीस तो आपने कहा तीन रेशियो बराबर कितना हो जाएगा तीन बटे आठ गुणे तीस, यानी कि तीन बटे चार गुणे पंद्रह, यानी कि पैंतालीस बटे चार, यानी कि ग्यारह दशमलव दो पांच परसेंट। अब हम कहते हैं कि टोटल निकाल लेते हैं इनका संख्या, तो हमें ऑल फीमेल निकालेंगे तो पांच नौ चौदह और सत्रह इकतीस पॉइंट पांच, इकतीस पॉइंट पांच और आठ उनतालीस पॉइंट पांच, उनतालीस और ग्यारह पचास पॉइंट पांच, पचास पॉइंट सात पांच, यानी कि सारी फीमेल हो गई पचास पॉइंट सात पांच। तो पचास का तीस लगभग कितना परसेंट है, साठ परसेंट। और अगर पूछा गया होता तीस का पचास कितना परसेंट है तो लगभग एक सौ सड़सठ परसेंट के करीब हो जाता, ठीक है। तो ये पूछा गया था साठ परसेंट के करीब, ये देखो साठ परसेंट के करीब, साठ परसेंट अगर पचास होता तो तीस साठ परसेंट होता, पचास से थोड़ा ज्यादा है तो उनसठ पॉइंट, ठीक है। अगर दो हज़ार दस में एक कंपनी का टोटल एक्सपेंडिचर को कैटेगराइज किया गया था डिफरेंट एक्सपेंस हेड में और परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन उनका दिया गया, तो अगर total amount of expenditure of the company is इतना times of expenditure of R and company का एक्सपेंडिचर जो है वो आर एंड डी के एक्सपेंडिचर का कितना total amount of expenditure, total amount of expenditure of the company is कितना गुना that of expenditure on R and D. R and D पे कितना है, आर एंड डी पे कितना है, इतना पांच। अब आपको पता है टोटल एक्सपेंडिचर कितना होता है सौ, सौ आर एंड डी का कितना है पांच, सौ पांच का कितना गुना है यही पूछा गया था, यानी बीस, क्योंकि कोई एक्सपेंडिचर अपने आप में हंड्रेड परसेंट हो गया, कोई चीज हंड्रेड परसेंट होती है। एक मर्चेंट है जो दो वैरायटी की शुगर पांच रुपए तीन किलोग्राम, पांच रुपए और तीन रुपए, सॉरी एक दुकानदार है जो पांच किलो और तीन किलो चार रुपए वाली और छह रुपए वाली चाय पत्ती मिलाता है, ठीक है, या शुगर या चीनी जो भी मिलाता है आपसे कहा गया, ठीक है। तो कहा गया मिश्रण का प्रति किलो चार रुपए किलोग्राम वाली बीस रुपए की मतलब पांच किलोग्राम और छह रुपए वाली तीन किलोग्राम, तो बीस रुपए इस इसमें लगा, अठारह रुपए इधर लगा, यानी अड़तीस रुपए टोटल लगे। अड़तीस रुपए में कितने किलोग्राम चीनी मिली, आठ, तो क्रय मूल्य कितना हो गया अड़तीस बटे आठ, यानी कि उन्नीस बटे चार, यानी आपका आंसर है।
कहा गया किसके लिए इसके इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशंस होंगे। आपको पता है अगर दो सेट ऑफ इक्वेशंस दिए जाएं तो ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू हो जाए तो इसके इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन होंगे। यानी एक्स के गुणांक का रेशियो एक बटे चार, वाई के गुणांक का रेशियो एक बटे बी बराबर कांस्टेंट टर्म का रेशियो इतना। तो आपने कहा एक बटे चार बराबर ए बटे बारह यानी ए बराबर तीन हो गया और यहाँ से बी बराबर चार हो गया। तो ए और बी के मानों का योग पूछा गया था, सात आपका उत्तर हो जाएगा। दो पाइप है, एक एक से एक बटे तीन घंटे में, एक दो घंटे में, दोनों एक साथ, एक चार बटे तीन घंटे में, एक दो घंटे, तो दोनों मिलके चार बटे तीन गुणे दो बटे चार बटे तीन धन दो, यानी कि ये दस बटे तीन हो जाएगा। तीन तीन कट गया, आठ बटे दस, यानी कि आठ बटे दस घंटे कितना हो जाएगा, अड़तालीस मिनट के बराबर हो जाएगा। कहा कि which of the following is divisible by two five ten and eleven. देखो कोई संख्या अगर टू फाइव टेन इलेवन से डिविजिबल है तो ये इसके एलसीएम से भी डिविजिबल होगी। टू फाइव टेन का एलसीएम टेन और टेन और इलेवन का एलसीएम एक सौ दस। क्यों? क्योंकि आपको पता है टेन और इलेवन को प्राइम नंबर है, को प्राइम नंबर का एलसीएम उनके प्रोडक्ट के बराबर। तो एक सौ दस से डिविजिबल होने के लिए यूनिट डिजिट जीरो होनी चाहिए, यानी ये नहीं हो सकती, ये नहीं हो सकती। क्यों जीरो होनी चाहिए? क्योंकि दस से भी कटेगा, ग्यारह से। दस से कोई संख्या तभी कटती है जब यूनिट डिजिट जीरो, ग्यारह से कटने का बाकी संख्या ले लो, ये देखो हमने बाकी संख्या ले ली, एक दो तीन चार पांच छह। ग्यारह से कटने का रूल क्या है? अल्टरनेट डिजिट का सम छह चार दस दो बारह, एक तीन चार पांच नौ, बारह और नौ का जो डिफरेंस होना चाहिए वो जीरो या ग्यारह के टेबल का होना चाहिए। क्या जीरो है? नहीं। ग्यारह के टेबल का नहीं, ये नहीं कटेगी तो यही संख्या कट जाएगी। एक बोटमैन है जो दो किलोग्राम, दो किलोग्राम कह रहा हूं, दो kilometre against the current in one hour जाता है और एक kilometre along the current ten minute में जाता है। तो दो किलोमीटर अगेंस्ट यानी कि डाउन स्ट्रीम स्पीड आपको अलग दी गई है और अप स्ट्रीम स्पीड। एक बात बताना, धारा के जब अगेंस्ट जाता है तो उसको कौन सी स्पीड कहते हैं? Up stream. Up stream दो किलोमीटर एक घंटे में, यानी अप स्ट्रीम स्पीड कितनी हो जाएगी? दो किलोमीटर प्रति घंटे। और डाउन स्ट्रीम एक किलोमीटर दस मिनट में, यानी एक घंटे में छह किलोमीटर, यानी कि अप स्ट्रीम स्पीड तो दो किलोमीटर है लेकिन डाउन स्ट्रीम स्पीड छह किलोमीटर प्रति घंटे। तो कहा कि अगर छह किलोमीटर स्टेशनरी वाटर में जाना, स्टेशनरी वाटर यानी कि बोट की स्पीड से जाना, आपको पता है बोट की स्पीड क्या होती है? Up stream plus down stream by two, यानी कि up stream plus down stream by two करेंगे तो चार किलोमीटर प्रति घंटे हो जाएंगे और चार किलोमीटर प्रति घंटे से छह किलोमीटर जाने में डेढ़ घंटे लगेंगे। देखो tan A into tan B बराबर एक कब होता है? Tan A into tan B is equal to one कब होता है? जब ए प्लस बी बराबर नाइनटी डिग्री। तो आपने कहा tan four theta into tan six theta बराबर वन, तो चार थीटा प्लस छह थीटा दस थीटा बराबर नब्बे, यानी कि थीटा बराबर नौ, थीटा बराबर नौ तो कॉट पैंतालीस की वैल्यू पूछी गई थी। कहा कि कितना सिंपल इंटरेस्ट सड़सठ सौ रुपए तेरह महीने में बारह परसेंट के इंटरेस्ट से कमाए। देखो बारह महीने का इंटरेस्ट रेट बारह परसेंट, यानी एक महीने का एक परसेंट, तो तेरह महीने का तेरह परसेंट, सड़सठ सौ का तेरह परसेंट कितना हो जाएगा? सड़सठ गुणे तेरह। कहा कि सेक्टोरियल एंगल इतना है पचहत्तर डिग्री, तो लेंथ ऑफ आर्क क्या है? देखो लेंथ ऑफ आर्क क्या होता है, आपको एक चीज पता होगा कि अगर आपको ये सर्कल दिया गया और इसमें कोई आर्क यहाँ पे थीटा कोण बनाता है तो आर्क की लंबाई कितनी होती है? Theta point three sixty into two pi r, ठीक है। तो हमने यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी थीटा पॉइंट थ्री सिक्सटी यानी पचहत्तर बटे तीन सौ साठ और गुणे में two pi r, two pi r यानी कि टू पाई और गुणे रेडियस कितनी दी गई, रेडियस कितनी दी गई है आपने कहा नाइन पॉइंट सिक्स।
तो यहाँ से कितना कटा, 15 से काटेंगे 5, 15 से काटेंगे कितना हो जाएगा 15 दूना 24, ठीक है, 24 से काटेंगे 0.4 और 0.4 का 5 में गुणा होगा 2, 2 गुणे 2 पाई 4 पाई आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया एक pair of straight lines from an external point F intersect a circle at A and B and ये जो दिया गया F A is less than F B वो अभी काम आएगा, and touches the circle at C. O is the centre of the circle, given that A C F इतना, ए एफ सी इतना, तो ए ओ बी की वैल्यू फाइंड करना। देखो आराम से करेंगे, प्रश्न बहुत आसानी से हो जाएगा। तो हम एक सर्कल ड्रा कर रहे हैं, ये हमारा मान लेते हैं सर्कल है, ठीक है। हमें कहा गया एफ से एक स्पर्श रेखा खींची गई और एक छेदक रेखा, ये हमारी छेदक रेखा हो गई सेकंड, और ये हो गई हमारी स्पर्श रेखा। अगर एफ ये पॉइंट है तो F A is less than F B, यानी कि हम एफ बी और ए ऐसे नहीं ले सकते क्योंकि तब एफ ए बड़ा हो जाएगा, हमें बी को लास्ट वाला बिंदु लेना और ए वाला बिंदु ये लेना, इस तरह से लेना पड़ेगा, राइट। ओ सेंटर है, हमने कहा ओ सेंटर है। अब हमें क्या कहा गया, हमें कहा गया कि जो ए एफ सी कोण है ये सी है, ए एफ सी कोण है ये वाला कोण, ये कितने का है, ये ए एफ सी 30 डिग्री का, राइट। तो अगर हम यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रा कर दें तो ये परपेंडिकुलर होगा, ठीक है, और ये 90 डिग्री का होगा क्योंकि स्पर्श रेखा से उस पर परपेंडिकुलर। और कहा गया ए सी एफ जो कोण है, यानी अगर मैं यहाँ से इसको मिला दूं तो ये वाला जो कोण है वो कितने का है, A F C thirty, A F C thirty, ये 50 डिग्री। अब आप देखो अगर मैं इसको यहाँ से मिला दूं और इसको यहाँ से मिला दूं, ठीक है, अब ये ना कह देना ये व्यास है सीबी, क्योंकि देखो सीबी अगर व्यास होता तो ये 90 डिग्री का होता, लेकिन आप देख पा रहे हैं कि ये 30 डिग्री है, ये 50 डिग्री है, ये एक्स्ट्रा एक्सटीरियर एंगल है, ये 80 डिग्री का ही है, तो ये व्यास नहीं। समझ में आया मेरे भाई? अब आपने कहा ठीक है कोई बात नहीं, ये 80 है आपको दिख गया, अभी तक सब कुछ समझ में आ रहा है। आपने कहा ये वाला अगर 40 डिग्री का है तो ये, क्योंकि पूरा 90 का था, इतना 50 हो गया, तो ये वाला कितने का हो जाएगा 40 डिग्री का, ये 40 तो ये भी 40, क्योंकि ओ ए और ओ सी त्रिज्या है इनके सामने के ऊपर। अगर ये पूरा 80 का है, ये इतना हिस्सा 40 का है, तो ये वाला हिस्सा कितने का हो जाएगा 40। और अगर ओ ए और ओ बी दोनों त्रिज्याएं हैं तो अगर ये 40 तो ये 40, तो अगर ये 40 ये 40 तो ये कितना हो जाएगा 100 डिग्री। समझ में आया? मैं फिर से समझा दे रहा हूँ। देखो आपको पता है ये 30 है या 50, हमने कहा पूरा ये 90 का है तो इतना 50 तो इतना 40 का, ये 40 हुआ तो ये वाला भी 40 हो जाएगा। आपको पता है ये पूरा एक्सटीरियर एंगल है, तो पूरा 50 और 30 के सम 80 के बराबर होगा। अगर इतना हिस्सा 40 है तो ये वाला हिस्सा कितना हो जाएगा 40। तो आपको पता है ये भी त्रिज्या है और ओ ए भी त्रिज्या है, तो आपने कहा ये अगर 40 है तो ये वाला 40, दोनों मिलकर 40 40, तो ये कितना हो जाएगा 100। ये पूछा गया था। कहा एक सर्कुलर आर्क है जिसकी रेडियस इतना है, 30 डिग्री का कोण बनाता है, तो आपको पेरीमीटर ऑफ सेक्टर फॉर्म बताना है। देखो पेरीमीटर ऑफ सेक्टर फॉर्म निकालने के लिए आपको एक चीज देखना पड़ेगा। देखो मान लो ये कोई सर्कल है, इसमें कोई सेक्टर बनता है तो उसका परिमाप जो होता है आर आर और ये आर की लंबाई होती है, समझ लो। यानी आर की लंबाई अगर एल हो तो एल प्लस टू आर होता है। और आर की लंबाई क्या होती है, theta upon three sixty into two pi R. तो आपको दो चीजें करनी है, theta upon three sixty into two pi R निकालना और इसमें टू आर जोड़ देंगे तो हमारा आर्क का क्या निकल आएगा, क्या निकल आएगा आपका आर्क, मतलब पेरीमीटर निकल जाएगा। अब देखो यहाँ पे रेडियस 12 दी गई, तो यहाँ पे थीटा बराबर 30 डिग्री, तो आपने कहा तीस बटे तीन सौ साठ यानी एक बटे बारह गुणे टू पाई आर, हमने कहा टू पाई गुणे आर की वैल्यू बारह प्लस टू आर चौबीस, तो बारह बारह कट गया, टू पाई प्लस चौबीस, पाई की वैल्यू तीन दशमलव एक चार लेना है तो दो गुणे पाई छह दशमलव दो आठ और प्लस चौबीस यानी कि तीस दशमलव दो आठ आपका आंसर आ जाएगा। एग्जैक्ट वैल्यू साइन 150 की बतानी, आपने कहा साइन 150 को लिख सकते हैं साइन 90 प्लस 60, ये कितना हो जाएगा कॉस 60, कॉस 60 की वैल्यू वन बाई टू होती है। डिफरेंस बिटवीन डिस्काउंट 25% और सक्सेसिव डिस्काउंट 15 और 20% का 28 है, तो आपको अमाउंट ऑफ बिल बता, तो 15% और 20% का सक्सेसिव कितना हो जाएगा डिस्काउंट, 15 प्लस 20 माइनस पंद्रह गुणे बीस बटे सौ, यानी कि 27%। एक 27% है, एक 25%, डिफरेंस कितना 2%, 2% बराबर 28। तो अच्छा ये डिस्काउंट निकालना था ना, 15% और 20%, ठीक है, 15% और 20% का डिफरेंस कितना है, 15 प्लस 20 35 में ये 32% हो रहा है, एक 32% है, एक 25%, 32 और 25 का डिफरेंस कितना हो जाएगा 7%, 7% बराबर 28, तो आप 100% निकाल सकते हैं। एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी ताकि ये सेटिस्फाई करे, कैसे करते हैं, देखो पांच एक्स यहाँ दिया गया, अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा, आप कहेंगे five x minus seven y plus three z, ये बराबर कितना हो जाएगा माइनस का बाईस, और five x minus three y, five x minus three y plus seven z, seven z बराबर कितना है बाईस। अगर मैं इन दोनों को क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं, इन दोनों को अगर मैं घटा दूं तो कितना आएगा, इन दोनों को घटाऊं तो कितना आएगा, तो इसमें से इसको घटाते हैं तो ये तीन माइनस तीन वाई प्लस सेवन वाई यानी फोर वाई और plus seven z minus three z यानी कि प्लस फोर जेड बराबर बाईस बाईस चौवालीस, यानी वाई प्लस जेड बराबर ग्यारह होना चाहिए। वाई प्लस जेड बराबर ग्यारह कहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है नहीं, यहाँ आ रहा है नहीं, यहाँ आ रहा है नहीं, एक ही ऑप्शन था जहाँ पे आ रहा है, आपने कहा आंसर आ गया। A square plus B square, अगर ऐसा प्रश्न आता है तो आपको क्या काम करना है, ए स्क्वायर के साथ ए वाला टर्म, बी स्क्वायर के साथ बी वाला टर्म कोई है नहीं, और सी स्क्वायर के साथ सी वाला टर्म, और ये टू जो देखो माइनस टू इधर है, इधर आएगा तो प्लस का टू बनेगा, एक इसके साथ लिख लो और एक इसके साथ लिख लो और बीच में प्लस लगा दो, ये बराबर जीरो है। ये सी माइनस वन का स्क्वायर है, ये ए माइनस वन का स्क्वायर है, बी का स्क्वायर, तीन संख्याओं के वर्गों का योग, ए माइनस वन का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी माइनस वन का स्क्वायर बराबर जीरो, तो अलग अलग जीरो के बराबर, यानी ए बराबर एक, बी बराबर जीरो, सी बराबर एक, तो एक एक दो हो जाएगा, क्योंकि बाकी एक तो जीरो कर देगा। सात कॉस ए बराबर छह, तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी। देखो कॉस ए के प्लस कॉट ए क्या होता है, one upon sine A plus cos A बटे साइन ए, और सिमिलरली नीचे माइनस लगा के ही कर दो, one upon sine A minus cos A upon sine, right. तो देखो ऊपर की तो साइन ए से अगर मल्टीप्लाई करें तो one plus cos A upon sine A और नीचे वन माइनस कॉस ए बटे साइन ए, ने कहा यहाँ से आपकी वैल्यू आ गई। कॉस ए कितना है छह बटे सात, तो एक प्लस छह बटे सात कितना हो जाएगा तेरह बटे सात, और एक माइनस छह बटे सात एक बटे सात, तो तेरह बटे सात बटे एक बटे सात आपका। स्मॉलेस्ट वैल्यू बताना जो ए को असाइन करे ताकि यह संख्या आठ से डिविजिबल हो जाए। आपको पता है किसी संख्या को आठ से डिविजिबल होने के लिए लास्ट थ्री डिजिट से बनने वाली संख्या आठ से कटनी चाहिए, तो आपने कहा लास्ट थ्री डिजिट से बनने वाली संख्या here will be six eight two.
अब इसको हमें ए बराबर अगर जीरो रखें तो आठ सत्ते छप्पन क्या बयालीस कट रहा है, नहीं कट रहा है। ए बराबर एक रखें तो आठ सत्ते छप्पन पांच बावन नहीं कट रहा है। ए बराबर दो रखें आठ सत्ते छप्पन और छह बासठ, देखो छह बासठ फिर आ जाएगा, बासठ कट रहा है नहीं। ए बराबर तीन रखें तो आठ सत्ते छप्पन और सात आठ नौ बहत्तर, यानी ए बराबर अगर हम तीन रखते हैं तो ये जो लास्ट थ्री डिजिट से बनने वाली संख्या है वो कट जाएगी, तो स्मॉलेस्ट वैल्यू तीन हो सकती है। और इससे जस्ट बड़ी आपने कहा दहाई के अंक में पूछा गया तो आठ का आधा करके इसमें जोड़ देंगे, यानी आठ का आधा चार इसमें जोड़ दें तो सात पे भी कटेगा। अगले प्रश्न में क्या कहा गया, प्रॉफिट जो है एक वस्तु को बेचने पे कॉस्ट प्राइस का 320 परसेंट, यानी कि कॉस्ट प्राइस अगर 10 था तो इसका 32 गुण मतलब 32 रुपए का प्रॉफिट होता है, यानी कि सेलिंग प्राइस कितना है बयालीस। अगर कॉस्ट 10 परसेंट से बढ़ जाए यानी 11 हो जाए और सेलिंग प्राइस सेम रहे तो सेलिंग प्राइस का कितना होगा प्रॉफिट। अब देखो आपने कहा बयालीस सेलिंग प्राइस रहे और आपने कहा 11 कॉस्ट प्राइस बढ़े तो प्रॉफिट कितने का होगा, इकतीस का भी होगा। तो आपसे कहा कि इकतीस बयालीस का इकतीस जो है, यानी कहा गया then what percent of selling price is the profit, यानी सेलिंग प्राइस का प्रॉफिट कितना परसेंट है। आपने कहा सेलिंग प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस कितना है बयालीस, बयालीस का प्रॉफिट इकतीस रुपए कितना परसेंट है, तो चालीस का होता तो सत्तर परसेंट के अराउंड होता, पचहत्तर परसेंट के अराउंड। आपने कहा बयालीस का है तो पचहत्तर से छोटा होगा, यानी पचहत्तर से छोटा लेकिन तिहत्तर के करीब होगा, यही पूछा गया, ठीक है। अब ये कुछ लोग ये कहेंगे कि भागने के लिए कर रहा है, नहीं, इकतीस बटे बयालीस और गुणे में सौ करोगे, दो से काटेंगे इक्कीस, दो से कटेगा पचास, पचास गुणे इकतीस कितना हो जाएगा पंद्रह सौ पचास हो जाएगा, इक्कीस से काटेंगे इक्कीस सत्ते एक सौ सैंतालीस हो जाएगा, आठ अस्सी हो जाएगा, इक्कीस चौको चौरासी होगा तो लगभग चौहत्तर परसेंट के करीब, चौहत्तर से थोड़ा कम तिहत्तर पॉइंट आठ हो जाएगा। Proportion of Suresh spending to saving is, यानी कि स्पेंड जो करता है और सेविंग जो करता है उसका रेशियो तीन रेशियो एक है, राइट। अगर उसकी सैलरी, यानी कि अगर वो तीन खर्चा करता है तो एक बचाता है, यानी उसकी कमाई चार है। अब कहा गया सैलरी पच्चीस परसेंट बढ़ गई, यानी सैलरी पांच हो गई। कहा गया what percent of his expenditure will increase if his saving grows by ten, यानी सेविंग टेन परसेंट से बढ़ जाए, यानी वन पॉइंट वन हो जाए। पांच कमाता है, एक पॉइंट एक बचाता है, यानी कि अभी खर्चा कितना करता है तीन पॉइंट नौ, तीन से कोई चीज तीन पॉइंट नौ हुई, यानी कितने की वृद्धि जीरो पॉइंट नाइन की, तीन का जीरो पॉइंट नाइन कितना परसेंट है तीस परसेंट। तो ये थे आपके बारहवें शिफ्ट के सब प्रश्न। इस पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, यहाँ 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 प्लेलिस्ट मिल जाएगी डिफरेंट टाइप की, आप वो क्लिक करके देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all.